फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे बहुत ही मज़ेदार नाश्ता। रोज़ के वही पराठे से आप बोर हो चुके हो ना तो फटाफट से भाई ये बनाइए और झटपट से बन जाता, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता भाई। हेल्दी भी बहुत होता है ये, बच्चे बड़े सबको पसंद आएगा। तो चलिए दोस्तों, देरी किस बात की, करते हैं अपना video start. Hello everyone, welcome back to my channel kunj ki rasoi. तो दोस्तों बनाते हैं एकदम यूनिक यमी टेस्टी नाश्ता। सो फ्रेंड्स, मज़ेदार नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पे मैंने पूरी एक कटोरी ली है सूजी, यानी कि आप रवा भी बोल सकते हो, बहुत से लोग रवा भी बोलते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले ली है सूजी। तो सूजी मोटी वाली नहीं है, सही है, मतलब बारीक वाली ही सूजी है। तो फ्रेंड्स अब हम क्या करेंगे, इसको हम पहले साइड में कर लेंगे, तब तक इसके लिए कुछ वेजिटेबल्स हम कट कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, वेजिटेबल्स में मैंने यहाँ पे दो प्याज बारीक साइज़ में कट कर ली है। और फ्रेंड्स यहाँ पे ना मैंने बड़ी साइज़ की एक वो ले ली थी कैप्सिकम, मतलब शिमला मिर्च, तो वो भी कट करके इसमें रख ली, छोटे छोटे पीसेस कट कर रहे हैं। और दो मैंने टमाटर भी छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिए, दो हरी मिर्ची भी कट करके रखी है। अगर आपके पास और भी वेजिटेबल्स हो ना तो आप वो भी डाल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मेरे पास यही वेजिटेबल्स थी तो मैंने ये कट करके इसमें डालूंगी। तो चलिए अब हम इसको कर लेते हैं साइड में। अब लेंगे हम सूजी। सो फ्रेंड्स, अब यहाँ पे मैंने एक मिक्सिंग बोल ले लिया है और यहाँ पे हम ले लेंगे एक कटोरी सूजी, जो हमने ली थी ना वही ले लेंगे और इस बोल में हम डाल देंगे। तो फ्रेंड्स अब इसमें क्या करेंगे हम, यहाँ पे मैंने अमूल की दही ली हुई है, तो यहाँ पे मैं चार चम्मच अमूल की दही डाल दूँगी। तो फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा ये हेल्दी भी होती है और बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी थी, तो यहाँ मैंने चार चम्मच डाल दिया। थोड़ा सा पानी डालेंगे क्योंकि गाढ़ी हमारी दही थी ना, थोड़ा सा पानी डाल के और एक विस्कर ले लेंगे, विस्कर से ना इसको अच्छे से मिलाएंगे, थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। ये देखिए जैसे मैं कर रही हूँ आपको सेम प्रोसेस है वही करना है। ये देखिए तो परफेक्ट तरीके से हमारी जो सूजी है ना अच्छे से घुल के तैयार हो जाएगी। तो फ्रेंड्स अभी हमारा बैटर थोड़ा गाढ़ा है तो थोड़ा थोड़ा पानी करके मैं इसको अच्छे से फेंट रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए, तो आपको इसी तरीके से करना है। तो चलिए दोस्तों पहले मैं इसको अच्छे से फेंट के तैयार कर लेती हूँ। सो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं सूजी हमारी बहुत ही अच्छे से घुल के तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पे मैं पहले प्याज डाल दूँगी और फिर डाल देंगे हम शिमला मिर्च। और शिमला मिर्च डालने के बाद गाइस अब डाल देंगे हम टमाटर। टमाटर भी डाल दिए हैं तो अब हरी मिर्ची भी डाल देंगे। तो यहाँ पे सारी वेजिटेबल्स हमने डाल दी हैं। तो चलिए दोस्तों अब यहाँ पे मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं डेढ़ चम्मच डालूंगी चिली फ्लेक। तो आप चाहो तो चिली पाउडर भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने चिली फ्लेक डाला है, ये देखने में भी सुंदर लगता है, खाने में भी टेस्टी लगती है। यहाँ पे स्वाद अनुसार डालेंगे नमक और इसको ना अच्छे से मिला लेंगे। अच्छा दोस्तों आप जैसे पेरी पेरी मसाला या ऑर्गेनो है, पिज़्ज़ा ऑर्गेनो होता है ना, वो डालेंगे ना तो और भी ज़्यादा टेस्ट आता है, बट मैं मुझे कम पसंद है इसलिए मैं नहीं डालूंगी। अगर आपको पसंद है तो आप डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से इसमें सूजी में हमने वेजिटेबल्स मिला लिए हैं। ये देखिए परफेक्ट तरीके से हमारे ये बैटर बनके तैयार हो चुका है। तो अभी हम इसको ना पाँच दस मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे ताकि जो हमारी सूजी है ना अच्छे से फूल जाएगी। तो चलिए दोस्तों, अब हम क्या करेंगे, वेजिटेबल्स हमारी ना सारी अच्छे से मिल चुकी हैं तो इसको पाँच से दस मिनट तक रेस्ट के लिए रखेंगे। तो फ्रेंड्स, एक प्लेट से पहले हम इसको ढक देते हैं और पाँच से सात मिनट के लिए इसको दस मिनट तक के रेस्ट के लिए रखते हैं। तो फ्रेंड्स, पाँच से दस मिनट हो चुकी हैं और जो हमारी सूजी है ना बहुत ही अच्छे से फूल के तैयार हो चुकी है। तो मैं आपको दिखा भी देती हूँ। ये देखिए दोस्तों, परफेक्ट तरीके से हो चुकी है। मैं हाथ से भी मैश करके दिखाती हूँ। ये देखिए, बहुत ही अच्छे से ये फूल के तैयार हो चुकी है। तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक डेढ़ चुटकी डाल देंगे यहाँ पे बेकिंग सोडा, जो खाने वाला सोडा होता है वो डाल देंगे। और डालने के बाद गाइस इसको ना अच्छे से मिलाएंगे, ज़्यादा अच्छे से फेंटना, ज़्यादा तेज़ी से नहीं करना है, आराम आराम से आपको इस तरीके से जैसे मैं कर रही हूँ इस तरीके से कर लेना है। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसका अच्छे से नाश्ता बनाएंगे। उसके लिए हम चलते हैं अपनी गैस की तरफ। सो फ्रेंड्स, गैस पे हमने नॉन स्टिक तवा रख लिया है। तो फ्रेंड्स चलिए फ्लेम को ऑन कर दिया। अब इसको अच्छे से हम गर्म होने देंगे तवे को। सो फ्रेंड्स, तवा हमारा बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। तो यहाँ पे हम रिफाइंड ऑयल डाल देंगे, अच्छे से ग्रीस कर लेंगे तवे को। तो फ्रेंड्स, आप रिफाइंड ऑयल से बनाएंगे ना तो अच्छा टेस्टी आता है। तो इसमें सरसों का तेल बिल्कुल भी यूज़ मत करना। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो हमने बैटर तैयार करा था ना सूजी का, वो इसमें हम डाल के और इस तरीके से इसको फैलाएंगे। ये देखिए इस तरीके से, ये तो बहुत ही अच्छे से फैल जाता है गाइज। ये देखिए परफेक्ट तरीके से हमारे ये फैल के तैयार हो चुका है। तो चलिए दोस्तों, इसको अच्छे से पकने देते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये नीचे से बहुत ही अच्छे से पक के तैयार हो चुका है। तो ये ऊपर से ड्राई ड्राई हो गया, तो इसका मतलब ये कि हमारा बिल्कुल अच्छे से पक चुका है। तो ऊपर से हम रिफाइंड ऑयल से इसको हम ग्रीस कर लेंगे और फिर हम क्या करेंगे, एक स्पैचुला लेंगे और इसको ना इस तरीके से इसको पलट देंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं बिल्कुल भी हमारा ये जो बैटर था ना बिल्कुल भी नहीं चिपका है। जो चीला है ना हमारा परफेक्ट बनके तैयार हो गया है। तो आप इसको uttapam भी बोल सकते हैं, बहुत ही हेल्दी नाश्ता होता है। तो चलिए दोस्तों, इसको नीचे से भी हम अच्छे से सेक लेते हैं। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं नीचे से भी बहुत ही अच्छे से हमारा सिक के तैयार हो चुका है परफेक्ट तरीके से। कलर आप देख रहे हैं कितना प्यारा आया है। तो ना तो हमारा जला एकदम परफेक्ट लाल लाल से अच्छे से सिक के तैयार हो चुका है, तो दोनों तरफ से अच्छे से सिक चुका है। तो चलिए मैं इसको निकाल लेती हूँ। तो फिर से हम क्या करेंगे, इसको निकाल के हटाते हैं और दोबारा से हम फिर से ग्रीस करेंगे। चम्मच से एक चम्मच भर के डाल देंगे रिफाइंड ऑयल और फिर से इसमें बैटर डालेंगे और बैटर डालने के बाद इसको अच्छे से फैला लेंगे। तो जैसे हमने पहले चीला बनाया था यानी कि uttapam बनाया था ना, उसी प्रोसेस से हम सेम प्रोसेस से हम इस तरीके से बनाएंगे। ये देखिए तो फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, एक बार ट्राई ज़रूर करना। रोज़ के वही पराठा खा के बोर हो चुके हो ना, तो एक बार ये ट्राई ज़रूर करना, बहुत ही टेस्टी लगता है भाई, हेल्दी भी बहुत बहुत ही होता है। तो ये बच्चे भी बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं भाई, मेरे बेटे को तो ये बहुत ज़्यादा पसंद है, तो मैं अधिकतम इसको बनाती रहती हूँ, बहुत पसंद है उसको। तो चलिए दोस्तों, इसको मैंने अच्छे से फैला दिया, ये देखिए परफेक्ट तरीके से फैल चुका है। तो चलिए इसको नीचे से अच्छे से हम सिकने देते हैं। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छे से नीचे से सिक चुका है और ऊपर से ड्राई हो चुका है। तो ऊपर से मैं ग्रीस कर दूंगी रिफाइंड ऑयल से और इसको स्पैचुला से ना पलट देंगे। तो फ्रेंड्स, परफेक्ट तरीके से ये सिक चुका है। अब नीचे से भी हम इसको अच्छे से सेक लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ये सिक के तैयार हुआ है। ये देखिए, मैं दबाती इसको फिर से पलट दूंगी। ये देखिए, दोनों तरफ़ से ना गाइस बहुत ही अच्छे से सिक्के तैयार हो चुका है। तो चलिए दोस्तों, ये दोनों हमारे सिक्के तैयार हो चुके हैं। इसी तरीके से मैं और भी सिक्के तैयार कर लेती हूँ और फटाफट से इनकी हम कर लेंगे प्लेटिंग। सो फ्रेंड्स गर्मा गर्म हमारा सूजी का नाश्ता बनके तैयार हो चुका है। आप इसको uttapam भी बोल सकते हैं या फिर आप suji ka cheela भी बोल सकते हैं। गाइस बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है, बहुत ही टेस्टी होता है। बड़े बच्चे सब खाना पसंद करेंगे। एक बार अपने घर में ट्राई ज़रूर करना। रोज़ के पराठों से ना बोर हो चुके होंगे ना तो एक बार ट्राई ज़रूर करना। तो फ्रेंड्स ये मेरे पूरे तीन चीला यानी कि uttapam बनकर तैयार हुए थे। और देखिए आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट बना है, बिल्कुल बढ़िया एकदम से। और स्पॉन्जी भी बहुत हो गया था, तो क्योंकि हमने इसमें सोडा डाला था ना खाने वाला, तो उससे स्पॉन्जी भी बहुत ही ज़्यादा बना था। खाने में ना एकदम बहुत ही स्पॉन्ज मार रहा था, बहुत ही टेस्टी लग रहा था। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने चाय से इंजॉय किया है, तो आप किससे खाना पसंद करेंगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। आप चाहो तो इसको हरे धनिया की चटनी से या फिर सॉस से भी खा सकते हैं, मीठी चटनी से, इमली की चटनी से, जो जिस जो भी मन हो, हो आप उससे खा सकते हैं। भाई मुझे तो मैंने सुबह के टाइम ये नाश्ता बनाया था, तो मैंने तो भाई चाय से खा के इसको इंजॉय किया था, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो भाई देख के बिल्कुल भी ना नहीं रहा जा रहा, तो मैं आपको खा के दिखा देती हूँ। ये देखिए, तो चलिए मैं पहले तोड़ के और फिर आपको ना खा के दिखाती हूँ ये कैसे लगेगा। तो चलिए दोस्तों पहले आप खा लीजिए। हम्म गाइस बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो मैं चाय की भी भैया चुस्की ले लेती हूँ। हम्म सच में गाइस चाय से तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा है भाई। मुझे ना ज़्यादातर नाश्ता चाय से ही अच्छा लगता है, तो भाई मेरे से बिल्कुल भी नहीं रहा जा रहा, मैं तो खाई जा रही हूँ। तो आप भी खा लीजिए फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स अपने घर में बनाकर खाइए गाइस, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो फ्रेंड्स हमारा ही आज की ये suji ka cheela या फिर uttapam आपको कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, भर भर के लाइक कर देना भाई, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि हमारा ये सूजी का नाश्ता uttapam या फिर चीला कैसा लगा। और फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि बाकी लोग भी अपने घर में बनाकर खा सके, इंजॉय कर सके। फुल वॉच करने के लिए वीडियो दिल से थैंक यू सो मच। बड़े हो तो आशीर्वाद दे, ढेर सारा प्यार दे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ न्यू recipe के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all.